हेलो फ्रेंट्स गल्स बीटी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम बताएंगे गुड़हल के फूल के बारे में और इसका दूसा नाम अढ़ुल भी कते हैं और इसे जवां कुसुम के नाम से भी जाना जाता है दिखने में ये तो बहुत ही सुंदर होता है और सनातन धर में अत्यंत्र पवित्र भी माना जाता है गुड़हल के पौधे को संपूर्ण और जड़ तक हर चीज किसी ना किसी बीमारी का इलाज में कामाता है गुड़हल का फूल सरीड का सूजन के साथ खुजली और जलन जैसी समस्याओं से भी राहत देता है पुराने समय में गु यूटी प्रोडेक्ट के तोर पर भी होता रहा है और गुड़हल का फूल काफी लादाया की स्किन के लिए होता है क्योंकि इसमें आइरन विटामिन सी और एंटी ऑक्सिडेंट पाए जाते हैं और इसके इस्तिमाल से इसकिन का दाग धबा और कील मुहासों और डार्क सरक और जुरियां जैसी समस्यां दूर होती है और यहीं नहीं गुड़हल का फूल से तोचा का कालापन भी दूर होती है चेरे के देख भाल के लिए किसी बर्दान से कम नहीं है आजकल के खराप लाइफ इस्टैल की वज़ह से चेरे पर जुरियां समय से पहले आ जाती है तो आपको चेहरे को मिलेगा बेदाग गुरापन गुड़हल की पत्यों में एंटी एजिंग की समस्याओं में उस्दी का काम करती है और तोचा को जमा बनाई रखती है गुड़हल का फूल कई तरह से पोसर कत्व से भरपूर है अगर आपके बाल को घना बनाना है तो पीछे से बालों की जड़ों में जा सके इसे बालों की काला बनाता है और बालों में चमक भी लाता है गुड़हल का फूल को आमला के साथ पीस कर लगाते हैं तो बाल जड़ना भी बंद हो जाएगा और बाल काले घने भी हो जाएगे और गुड़हल के फूल को नारियल त तरसों के तेल में गरम करके और तेल जब ठंडा हो जाए तो बाल पर पांच मिनट मसाज करें और अपने बालों पर दो से तीन घंटे बाद फिर सेंपू कर लें इसे आपके बाल स्वस्त रहेंगे गुढ़ल के पत्ते प्राकिर्तिक हेर कंडिशनर का काम करती है और बहुत स लोग बालों की समस्याओं से सफेद होना और बाल जढ़ना ये सब समस्या से परिसान है तो आप इस घरे लिए उसके को अपना कर जरूर देखिए आपको बहुत ही थायदा होगा चेहरे की सुन्दरता के लिए बालों को भी खुबसूरत होना बहुत ही जरूरी होता है आपको पसंद आए प्लीज लाइक कीजिएगा और सेर कीजिएगा फेस्बूक और वार्टसपर और अपने फ्रेंड के साथ साथ उनको भी बेनिफिट मिल जाए और जो पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं वो बेल आइकन को किलिक करें और सस्क्राइब करें तो फ्रे आपरेंट